बिलासपुर एनएसयूआई के कार्यकर्ताओं ने जिले के महामाया चौक में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और उनका पुतला दहन किया। दरअसल उत्तर प्रदेश में प्रचार के दौरान छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पर कोरोना गाइडलाइन का पालन नहीं करने के आरोप पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है, जिसके खिलाफ छत्तीसगढ़ में कांग्रेस और एनएसयूआई के द्वारा लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है। इसी कार्यक्रम में आज बिलासपुर के महामाया चौक में एनएसयूआई के कार्यकर्ताओं ने एकत्रित होकर केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश की सत्ता में काबिज योगी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। विरोध प्रदर्शन के दौरान बड़ी संख्या में एनएसयूआई के कार्यकर्ता मौके पर मौजूद रहे। नारेबाजी करने के बाद कार्यकर्ताओं ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का पुतला दहन किया। इस दौरान एनएसयूआई और पुलिस के बीच जमकर धक्का मुक्की भी हुई। बिलासपुर विधानसभा अध्यक्ष विकास सिंह ठाकुर ने कहा है कि उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा छत्तीसगढ़ के यशस्वी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नाम पर षड्यंत्र कर एफआईआर कराया गया है। भूपेश बघेल द्वारा उत्तर प्रदेश में कोरोना गाइडलाइन के साथ सीमित लोगों के समक्ष कांग्रेस के पक्ष में वोट करने के लिए सभा किया गया, जिस पर उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया, जो कि सरासर निंदनीय है, जबकि वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हजारों लोगों के साथ सभाएं कर रहे हैं। उनके खिलाफ किसी भी थाने में कोई आवेदन तक नहीं लिया जा रहा है।
उत्तर प्रदेश जाने से पहले उनके ऊपर एफआईआर दर्ज हो जाता है। ये दिखा रहा है पूरे तरीके से कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार खिसकने वाली है, इसलिए उन्होंने डर के कारण सिर्फ भूपेश बघेल जी के ऊपर उन्होंने एफआईआर दर्ज कराया, जिसके विरोध में आज हम लोग यहाँ योगी आदित्यनाथ का पुतला जला रहे हैं।
के यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय भूपेश बघेल जी चुनाव प्रचार में गए हुए हैं और पूरे कोरोना को देखते हुए भूपेश बघेल जी गाइडलाइन को देखते हुए वहाँ चुनाव प्रचार कर रहे हैं। और ये बात शायद UP के मुख्यमंत्री योगी जी को अच्छी नहीं लगी, उन्होंने हमारे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के ऊपर एफआईआर दर्ज करा दिया है, जिसके विरोध में आज पूरे छत्तीसगढ़ में एनएसयूआई योगी जी का पुतला जला रही है।
Bureau report, Khatpat news.